दिली में सरेयम चाकु बाजी की घटनाय रुखने का नाम नहीं ले रही है। गाया लड़के सुमित गौतम का इलाज दिली के एमसस्पताल में चब रहा है जहां उसकी हालत गंभीर बनी भी है। मोहन बाबा नगर के गली नमबर 9 में एक युवक को चापु मार दिया गया है। पुलिस मौके पर पहुँची और घायल युवक को अस्पताल पहुचाया। पूरे मामले की जानकारी देते हुए DCP साउथ इस्ट राजेश देव ने बताया कि जितेंद्र बदरपुर ठाने का घोशित अपरादी है। वही घायल युवक की हालत गंभीर बरी हुए। इसका इलाज एम्स ट्रामा सेंटर में चल रहा है। फिलहाल इस पूरे मामले की जाच की जा रही है। बता दे के 28 मईं 2023 यानी रविवार की रात दिली के शावार डेरी इलाके में साहिर नाम के एक सरफिरे आशिक ने अपनी प्रेमी का साक्षी को चाकू से गोड डाला था। उसने साक्षी पर चाकू से 20 से भी जादा वार किये थे। इसके बाद भी उसे चैर नहीं मिला तो उसने भारी पत्थर से साक्षी का चैरा कुचल डाला और इस हमले में साक्षी की मौके पर ही मौत हो गए। हैरानी की बात यह रही कि साहिल ने सरयाम लोगों के बीच इस खौपनाक वारदात को अज़ाम दिया। लोग तमाशबीन बने रही और बहा से उज़रते रही। लेकिन किसी ने भी साक्षी को बचाने या साहिल को रोपने की कोशिश नहीं। पुलिस ने वारदात के करीद 15 घंटे बाद ही आरोपी साहिल को यूपी के बुर्दी शहर से गिरफतार कर लिया।